तो वहीं देवास जिले के सतवास क्षेत्र के चंद्रकेशर बांध पर 15 महीने की Kamalnath सरकार में स्वीकृत तथा भाजपा शासनकाल में निर्मित गौशाला को तीन साल से अधिक हो चुका है, लेकिन अभी तक गौशाला चालू नहीं की गई, जबकि क्षेत्र में गायों की संख्या हर दिन के साथ बढ़ती ही जा रही है, जिससे क्षेत्र में हादसे भी बढ़ रहे हैं। वहीं किसानों की फसलों को भी गायों के द्वारा नष्ट किया जा रहा है। देखिए रिपोर्ट। सतवास में भाजपा शासनकाल में निर्मित गौशाला को तकरीबन तीन साल हो चुके हैं, मगर यह गौशाला अभी तक प्रारंभ नहीं हुई। वहीं चंद्रकेशर बांध के समीप गौशाला का क्षेत्रवासी अभी तक इंतजार कर रहे हैं, जबकि सैकड़ों की संख्या में गायें सड़कों पर डेरा जमाए हुए हैं, जिससे अनेकों बार वह दुर्घटना का भी शिकार हो रही हैं। वहीं रात्रि के समय गाय के द्वारा खेतों पर जाकर किसानों की फसलों को नुकसान पहुंचाया जा रहा है, जिससे किसानों को भारी नुकसान भी उठाना पड़ रहा है, जिससे क्षेत्र के किसान काफी परेशान हैं।
हमारे यहाँ जो मवेशी हैं, इससे बहुत दुर्घटना होती है। क्या मोटरसाइकिल है, गाड़ी है, बच्चे हैं, ये क्या मेन रोड है, पूरा ये जमा जमा रहता है। इससे इतनी परेशानी हमें कि मेरा बच्चा कल भी यहाँ गिरा था, जो नदी के पार हिट गया था। अगर कुछ होता है तो प्रशासन इसके जिम्मेदार रहेगी, ठीक है। और दूसरी बात, ये रात में जितने भी हैं, ये लोग, ये गाय ढोर वगैरह जो भी हैं मवेशी, ये खेतों में रात में चल जाते हैं। आठ सौ, आठ हज़ार, नौ हज़ार का हमने सोयाबीन बोया है, अब इसमें परेशानी कितनी है, पूरा खा जाते हैं रात में। दूसरी बात, हमारा सामने माह मुहर्रम है, मुहर्रम में यहाँ से हमारा जुलूस वगैरह निकल रहा है, इसमें बहुत परेशानी।
हमारे यहाँ एक साल से गौशाला बन के कंप्लीट हो चुकी है, मगर अभी तक उसको चालू नहीं किया है। और यहाँ आए दिन गायों का एक्सीडेंट होता है, गायों से लोगों का एक्सीडेंट होता है। इसमें दो तीन लोगों की जान चली गई है। और अभी चार दिन पहले यहाँ पे गाय के पैर के ऊपर गाड़ी चढ़ गई थी, उसका सरकारी डॉक्टर को बुला के इलाज भी करवाया है हम लोगों ने।
गौशाला बांध पे है, वो चालू होनी चाहिए। मवेशियों रात में जाती है, दिन भर पुल पे बैठते हैं, सोयाबीन में नुकसान करते हैं रात भर।
सतवास में बनी नई नवेली गौशाला में अभी तक गायों का प्रवेश नहीं हुआ, जिसे शुरू करने की मांग उठने लगी है। Extension P two C four.
पंद्रह महीने के कांग्रेस शासनकाल में स्वीकृत हुई गौशालाएँ अभी तक चालू नहीं हो पाई है। यहाँ गायों का आना भी प्रारंभ नहीं हुआ है, जबकि चार साल से अधिक भाजपा के शासनकाल को हो गए हैं, लेकिन इनका शुभारंभ नहीं हो पाया है, जिस कारण गौवंश यहाँ वहाँ सड़कों पर भटक रहा है। Pawan Upadhyay, MP news, Satwas.